क्या आपका भी इंस्टाग्राम से प्यार काफी जार था या यू कहीं कि इंस्टाग्राम के अंदर आपका प्यार था और अब वो प्यार चला गया है रूट गया है या फिर कुछ भी हो गया है जिसकी वएसे आज आपको इंस्टाग्राम को डिलीट करना पड़ रहा है या फिर दोस्तों यूं कहूं कि आपका इंस्टाग्राम एकाउंट पे कुई ऐसा कांड हो गया है जिसकी वएसे आज आपको लगता है कि भाई मुझे इंस्टाग्राम एकाउंट की जुरुएत नहीं है या आपको कुछ भी ऐसा कोई बंदा है जो परिशान कर रहा है जिसकी वएसे आप कह रहे हैं कि भाई मुझे आज इंस्टाग्राम एकाउंट की जुरुएत नहीं है मुझे इस गंदी चीज को डिलीट करना है जी हाँ दोस्तों आज की डेट में आपको वो गंदी लग रही होगी हो सकता है दोस्तों ऐसा कुछ भी ना हुआ हो तब भी आप डिलीट करना चाहरे हो क्योंकि हो सकता है आप सीरियस होगे हो अपनी जिंदगी में पढ़ाई को लेकर और अब डिस्ट्राक्शन को खतम करना चाहरे हो होसता है अब आप भी IES ओफिसर बना चाहरे हो दृष्टी की वीडियो देख देखके मोटिवेट होगे हो तो दोस्तों अगर ऐसा कुछ भी है आज मैं आपको इस वीडियो मताने वाला हूँ कैसे आप लोग तीन तरीके से डिलीट कर सकते हैं इंस्टाग्राम अकाउंट को जी हां दोस्तों बताये तो पूरी वीडियो जरूर देखना नहीं देखोगे तो जिन्दगी में यहां पे भी कोई नप कोई कांड हो जाएगा और आप लोग अपनी वीडियो पूरी नहीं देखेंगे तो आप इंस्टाग्राम अकाउंट डिलीट नहीं कर पाएंगे साबित होगी जब आप इसको यूज करेंगे तो चले दोस्तों स्टाट करते हैं इस वीडियो को बिना किसी बकवाज के और दोस्तों अगर पहली बार मेरे चैनल पर आया है अगर मैं इस वीडियो में आपकी एक परसेंट भी हल्प कर पाहूं तो भाई एक लाइक और एक स तरीके से बताएंगे आपको पहला तरीका सबसे इंपॉर्टेंट है बट लेंदी है सेकेंड और तरीका थोड़ा सा जाधा असान है तो उसको आप जरूर देखना तो पहला तरीका जो है पहली बात आयता हूं इंस्टाग्राम इतना लीचर आदमी है कि वो कभी भी आपक चाहेगा नाशन आप अपने अकांट तो दोस्तो डिलीट करने जो पहला तरीका और दिखाता हूं मैं आपको आपको जाने दोस्तो दोस्तों त्री लाइनस प्रोट करने के बाद आपको यहां पर सेतिंंग के अधा अवो जिसका आपको कोई यूज नहीं है अब अपने लोग क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर help के उपर क्योंकि दोस्तों Instagram आपको कहीं पर किसी भी setting के अंदर delete का option नहीं देता क्योंकि Instagram नहीं चाहता कि आप उनको छोड़ के जाएं दोस्तों इसी case में अगर आप देखेंगे यहाँ पर कोई भी तरीका आपको नहीं दे रखा होगा कि आप अपने account को delete कर पाएं जिहां दोस्तों there is no other way बड़ दोस्तों जब तक मैं आपके साथ हूँ तब तक आपके पास हमेशा options मिलते रहेंगे दोस्तों आपको क्लिक करना है help center पर और help center पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर three lines पर again क्लिक करना है दोस्तों आपको मिलेगा यहाँ पर manage your account का option जिहां दोस्तों manage your account के option पर क्लिक कर लीचे and here we go दोस्तों आपको दिख रहा होगा delete your account बट रुके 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 यहाँ पर अगर आप सोच रहे हैं कि आप video को छोड़ के चले जाएंगे और आप delete कर पाएंगे तो आप बहुत ही बड़ी गलत फैमी में है क्योंकि दोस्तों Instagram ने इस link के अंदर या इस option के अंदर भी डंग से नहीं बता रखा कि कहां से आप delete कर सकते हैं ट्राइ करना चाहते हो करके देख लो यहाँ पर मैंने क्लिक किए delete your account पे यहाँ पे लिखा है दोस्तों मैं छोड़के चला जाता है वीडियो को तो दोस्तों बिलकुल यहीं पर थमझाओ क्योंकि वीडियो को पूरा देखना बहुत ही ज़्यादा essential है नहीं तो आप सच्ची में delete नहीं करपा होगे it has become very hard क्योंकि Instagram अब बिलकुल भी नहीं जाता बट मैं आपर टेंप्रेरली से स्टार्ट करूंगा और पर्मनेंट वारा डिलीट करके दिखाऊंगा तो दोस्तों देखिए आपर कुछ steps बता रहे हैं just ignore all of them and नीचे आपको एक link मिलेगा follow these instructions if you would like to delete your Instagram account दोस्तों आपको इस पर click कर लेना है दोस्तों जैसे आप इस पर click करेंगे again दोस्तों there is no link given right अब आप सोचेंगे भाई क्या पागल मना रहे हो आप भाई भाई कोई पागल निवारा दे this is the only way जिसके तुरू आप अपना Instagram account delete कर पहेंगे अब दोस्तों आपको क्या करने है अब आपको यहाँ पर Android app help पे click करने है and here we go दोस्तों यहाँ पर हमारा option है computer help का और दोस्तों आप यहाँ पर computer help पे click कीजिए and you can see for the first time there are certain options जो की आपको यहाँ पर display हो रहे हैं जिसके basis पे आप permanently delete कर सकते हैं your Instagram account and दोस्तों for for permanent deletion of Instagram account we have a link as well दोस्तों यहाँ पर दिख सकते हैं आप लिखा हुआ रहे हैं delete your account दोस्तों जैसी मैं इस link पे click करूँगा टक टक and दोस्तों you can see we have option now यहाँ पर मेरा user ID आ रहे है and then it's asking for the reason for example मैं यहाँ पर too many ads करता हूँ and then it will ask me for password and last में लिखा होगा दोस्तों कि एक महीने बाद आपका account delete हो जाएगा जी हाँ दोस्तों एक महीना तो wait करना पड़ेगा बिलकुल wait करना पड़ेगा बड़ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ अगर आपको लग रहा है कि मैं delete कर लूँगा तो दोस्तों रुक जाओ यह बहुत बड़ा तरीका था right मैं आपको थोड़ा इसको simplify कर देता हूँ दोस्तों इसको simplify करने का तरीका मैं आपको दिखाता हूँ फटा फट से अब दोस्तों आपने जो यह पूरा जंजट करा है इसको आपको यहाँ पे इंस्टाग्रम आप पे ना करते हुए आप क्या कीचिए आप खोले गूगल क्रॉम दोस्तों गूगल क्रॉम के अंदर आ लगा जैश से आप क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने वही ऑप्शन्स मिलेंगे जहां पर अग्र अगेन हमें आपको कहूंगा तो आपको घ़ल पे जाना है और दोस्तों हेल्प में जाने के बाद now when you click on your delete your account Instagram page again दोस्तों यहाँ पे आपके पास option आ जाएगा to delete your account और दोस्तों बिक्कुल same link यहाँ पे आपको display हो जाएगा पर दोस्तों रुख जाओ यहाँ पे भी रुख जाओ क्योंकि I have another very easy way जिसके through आप very quickly delete कर लेंगे दोस्तों वो तरीका बहुत असान है वो मैं आपको बताता हूँ दोस्तों आपको क्या करना है आप जब यहाँ पे login करेंगे अपने Instagram account को Chrome browser पे just like this तो दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा page खुलेगा correct आपके सामने कुछ ऐसी profile खुलेगी दोस्तों अब जो profile खुली हुई है आपको क्या करना है आपको यहाँ पर settings पर क्लिक करना है ठीक है और दोस्तों आप लोग देखेंगे यहाँ पर कोई भी answer नहीं कौन कोई भी आपको पास option नहीं है क्लिक करने का तो दोस्तों आपको क्या करना है आपको यहाँ पर क्रॉस करना है आपको यहाँ पर दोस्तों एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करना है जी हाँ दोस्तों आपको एडिट प्रोफाइल पर ही क्लिक करना है मैं सही बता रहा हूं आप दोस्तों यहाँ पर एडिट your account using this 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 फलाना डिकाना जो भी लिखा हुआ है just ignore all of these क्योंकि जो मेरा option है third option वो best option है and it will be very quick for you guys to delete your account तो दोस्तों आपको कहा करना है आपको link में जाना है link में दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा link आ रहा होगा जिसमें last में लिखा होगा temporary दोस्तों हमें temporary हटा के permanent लिखना है that's it दोस्तों मैं देखो यहाँ पे temporary हटाता हूँ और मैं यहाँ लिखता हूँ permanent permanent की spelling का किसी को नहीं आती हो तो copy paste कर लेना दोस्तों यहाँ पे जैसी मैंने permanent लिखा आप लोग दोस्तों देखिए यहाँ पे वही पेज खुल गया है जो मैंने first step में लंबे से process के बाद बताया था और दोस्तों यह जो process है third process जो मैंने आपको बताया है third way that is a very easiest way to delete your instagram account अगर दोस्तों आप लोगों को इतनू सो भी मैं help कर पाया तो भाई नीचे comment section में जरूर बताना प्लस साथ ही साथ मुझे like and subscribe जरूर करके जाना हम लोग फिर मिल लेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए शबबाग है